दोस्तों, आज मैं आपको छठ पूजा पर आई विदेशी बहू कहानी सुना रही हूँ।
सुमित्रा जी इस बार बहुत खुश थी, क्योंकि पूरे छह साल बाद उनका बेटा सुशील अपनी विदेशी पत्नी लीजा के साथ भारत आया था।
कुछ समय बाद।
इस बार बहुत अच्छा रहेगा, तुम्हारी विदेशी बहू छठ पूजा पर आई है। बहू से भी छठ पूजा का व्रत रखवा लेना। मैंने सुना है कि अभी तक बहू के कोई बच्चा नहीं है। छठ मैया की कृपा से बहू की गोद जल्दी भर जाएगी। समझ रही हो जो मैं कह रही हूँ? मालती दीदी, चिंता मत करो। इस
इस बार तो लीजा बहू छठ पूजा का व्रत रखेगी।
पड़ोस की औरतें बातें करके चली गई, पर लीजा ने व्रत रखने से साफ़ मना कर दिया। मैं ये छठ पूजा का व्रत नहीं रख सकती, मॉम। मैं इस तरह की पूजा नहीं करती हूँ। आपकी छठ पूजा मेरे से नहीं होगी। लीजा बहू, छठ पूजा हमारे बिहारियों का पारंपरिक व्रत है। यह हमारे पुरखों के समय से चलने वाली पूजा है। छठ पूजा हमारे परिवार में शुरू से ही सब करते आए हैं। छठ व्रत करने से छठी मैया प्रसन्न होती हैं और वो अपने भक्तों की मन से मांगी हुई इच्छा को पूरा करती हैं।
बहू, मैं चाहती हूँ इस बार तुम छठ पूजा और व्रत करो।
देखना छठी मैया के आशीर्वाद से तुम्हारे घर बच्चे की किलकारियाँ गूंजेंगी। मॉम, विदेश के बड़े बड़े डॉक्टर्स ने मना कर दिया कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती। शादी को छह साल हो चुके हैं। मुझे अब कोई उम्मीद नहीं लगती कि मैं कभी माँ बन पाऊँगी। और वैसे भी मुझे तो पता ही नहीं था कि भारत में छठ पूजा का कोई व्रत होता है, वरना मैं कभी भी विदेश से यहाँ नहीं आती। मुझे सुशील ने बताया आप तीन दिन तक बिना पानी, बिना खाने के रहते हो।
ये सब तो मुझसे नहीं होगा।
प्लीज़ आप मुझे ये सब करने के लिए मत कहना, इन सबसे कुछ नहीं होता। लीजा कमरे में चली जाती है। उसकी बातें सुनकर सुमित्रा देवी का मन बहुत खराब होता है।
रहने दो सुमित्रा, लीजा बहू विदेशी है, वो हमारे रीति रिवाज नहीं कर सकती। अगर उसे छठ पूजा का व्रत नहीं करना तो कोई बात नहीं। हमारे लिए यही बहुत बड़ी बात है कि इस बार
अरे, हमारे लिए तो यही बड़ी बात है कि छठ पूजा पर हमारे बेटा बहू हमारे साथ हैं।
के ना, बस व्रत तुम रख रही हो, यही काफ़ी है।
वो बात नहीं है। मेरा मन था कि एक बार मेरे कहने पर लीजा छठ पूजा का व्रत कर ले। मेरे मन से आवाज़ आ रही है कि छठी मैया मेरे बच्चों की मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगी। इसीलिए बस बहू को ज़ोर दे रही थी। हे छठी मैया, हर साल मैं आपका सच्चे मन से व्रत करती हूँ। आपने हमेशा मेरी झोली में खुशियाँ दी हैं। बस एक कमी है, मेरा बेटा जो निसंतान है, उसे संतान का सुख दे दो छठी मैया। मेरी बहू को भी आप पर विश्वास हो जाए, कुछ ऐसा करिश्मा कर दो मैया।
फिर अगले दिन?
लीजा की एक फ्रेंड जो काफ़ी टाइम पहले विदेश छोड़ चुकी थी, एक शाम मार्केट में उसे मिल जाती है। डायना, तुम और यहाँ इंडिया में? मैं डेजी की प्रेगनेंसी के टाइम इंडिया शिफ्ट हो गई थी। तब से मैं और मेरे हस्बैंड फैमिली के साथ इंडिया में ही रह रहे हैं। ओह, मुझे बहुत खुशी हुई ये देखकर कि तुम माँ बन गई, पर तुमने तो अमेरिका के बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया था।
उन्होंने तो तुम्हें साफ मना कर दिया था कि
तुम कभी माँ नहीं बन सकती हो। मना कर दिया था, पर मैं तो पूरी तरह से अपना मन बना चुकी थी कि मैं कभी माँ नहीं बन पाऊँगी। पर मेरी सासू माँ ने मुझे छठ व्रत करने की सलाह दी। तू यकीन नहीं मानेगी लीजा, एक छठ पूजा का व्रत रखा और उसके थोड़े समय बाद ही मैं प्रेग्नेंट हो गई।
सचमुच वो मिरेकल था।
मेरी सासू माँ कहती है कि छठी मैया बहुत चमत्कार करती है।
मुझे तो इस व्रत पर बहुत विश्वास है। मैं बस व्रत की शॉपिंग करने ही मार्केट आई हुई थी। इसका मतलब मॉम सही कह रही हैं, मुझे भी ये व्रत करना चाहिए। यस ऑफ कोर्स, तुम्हें भी ये व्रत ज़रूर रखना चाहिए। मुझे तो बहुत विश्वास है और जहाँ तक मैं जानती हूँ तुम भी निराश नहीं होगी। तुम भी इस व्रत को करने के बाद माँ ज़रूर बनोगी।
अपनी सहेली डायना की बात सुनकर लीजा के मन में भी विश्वास हो गया।
क्योंकि उसके सामने उसकी सहेली का एग्ज़ाम्पल था। शायद ये सब छठी मैया की कृपा से ही हुआ था, क्योंकि सुमित्रा ने उनसे प्रार्थना की थी। लीजा घर पहुँची और उसने अपनी सासू माँ से कहा, मॉम, वो आप कह रहे थे ना छठ पूजा का व्रत करने के लिए, तो मैं ये व्रत ज़रूर रखूँगी। मेरा भी मन बन गया है छठ पूजा का व्रत रखने का। तो
तुम सच कह रही हो बहू, जीती रहो, खुश रहो।
सदा सुहागिन रहो, दूधो नहाओ पूतो भल। छठ मैया का नाम लेकर लीजा अपनी सास के साथ मिलकर छठ पूजा का उपवास प्रारंभ करती है। सुमित्रा लीजा को सारे रीति रिवाज विधि विधान समझाती है। माँ जी, ये सामान पूजा के लिए है। हाँ बहू, ये छठ पूजा के लिए चढ़ाने का विशेष सामान है।
और ये सारा सामान हम घाट पर ले जाएँगे।
वहाँ पर सूर्य देवता को अर्घ्य देकर हम अपना व्रत करेंगे। ये सारा प्रसाद और पूजा का सामान छठी मैया और सूर्य देवता को अर्पित होगा। इस व्रत में सूर्य देवता और छठी मैया की पूजा होती है। छठी मैया सूर्य देवता की बहन है। ओह, तो ये बात है, पर पूजा में चढ़ाए जाने वाले प्रसाद और पूजा के सामान के तो मुझे नाम भी नहीं पता।
अरे मैं हूं ना बहू, मैं तुम्हें सबके नाम बताती हूँ।
जो छठ पूजा की विशेष सामग्री और प्रसाद है। देखो बहू, छठ पूजा के लिए कई प्रकार की पूजन सामग्री की आवश्यकता होती है। छठ पूजा के चार दिन के अनुष्ठान में अलग अलग सामग्रियों का उपयोग किया जाता है। ये है बाँस की सूप और टोकरी। ये दोनों इस पूजा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। इनमें प्रसाद और अन्य सामग्री रखी जाती है। ये है ठिकुआ प्रसाद, जो
जो कि इस पूजा के दौरान अर्पित किया करते हैं,
ये गेहूँ के आटे, गुड़ और घी से तैयार किया जाता है। इसके अलावा नारियल, केला, सेब, अनार, सिंघाड़े और गन्ना जैसे विभिन्न फलों का प्रसाद चढ़ाया जाता है, जो सूर्यदेव को समर्पित होते हैं। पूजा के दौरान दूध और पानी से भरा लोटा भी अर्घ्य देने के लिए उपयोग किया जाता है। मिट्टी के दीपक जलाए जाते हैं।
जो पूजा की पवित्रता बढ़ा देते हैं।
इसके साथ ही पूजा में ये सिंदूर, हल्दी, चंदन, धूप, अगरबत्ती और पान सुपारी का भी उपयोग किया जाता है, जिनका धार्मिक महत्व है। पूजा के लिए ये गाय का दूध और प्रसाद में अखरोट और मखाना भी अर्पित किए जाते हैं। पूजा का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है सूर्य देवता को अर्घ्य देना, जो सूर्योदय और सूर्यास्त के समय किया जाता है।
भक्त किसी नदी, किसी तालाब या किसी जलाशय।
आशय के किनारे खड़े होकर अर्घ्य देते हैं, जिसमें शुद्ध जल का उपयोग होता है। यह सूर्य देव की कृपा पाने और उनके द्वारा दिए गए जीवनदायी ऊर्जा के लिए धन्यवाद अर्पित करने का प्रतीक है। इसमें उपयोग होने वाली प्रत्येक सामग्री का अपना विशेष महत्व है, जो इस पर्व को और भी पवित्र और आध्यात्मिक बनाता है।
लीजा ने अपनी सास सुमित्रा की सारी बातों को ध्यानपूर्वक सुना।
उसने सच्चे मन से छठ पूजा के व्रत को संपूर्ण किया और छठी मैया और सूर्य देवता की कृपा से छठ पूजा के व्रत के कुछ महीनों बाद ही लीजा प्रेग्नेंट हो गई। उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसे यकीन हो गया था कि विज्ञान की शक्ति से ऊपर भी एक शक्ति है, जो है भगवान की शक्ति।
गरीब बहन का भैया दूज।
भैया जी, मदद करो, मेरा बच्चा भूखा है, कुछ पैसे दे दो, बड़ी मेहरबानी होगी।
भगवान जाने इन गरीबों का क्या होगा। एक तो अंधी है, ऊपर से छोटा बच्चा भी गोदी में पकड़ रखा है।
अब मैं क्या ही करूं, मुन्ना तो चुप ही नहीं हो रहा।
चुप हो जा मेरे बेटे।
अरे संभल कर बहन, अभी रेलवे ट्रैक पर गिर जाती। रजनी, मेरी बहन, किस हालत में?
कौन? आवाज़ तो सुनी सुनी सी लगती है। अमर भैया?
हाँ मेरी बहन, मैं तेरा भैया अमर, ये सब क्या हो गया?
मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई भैया, मुझे माफ कर दो।
सतीश ने मुझे धोखा दे दिया भैया, आज उसी के कारण मेरी आँखों की रोशनी चली गई। उस दिन जब रजनी के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ जो उसे इतने पैसे वाले घर की होने के बाद भी आज ये दिन देखने पड़ रहे थे। रजनी अपने भैया भाभी की लाडली बहन थी, उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी।
वो अपने घर में रानियों की तरह ठाट से रहती थी।
भैया, मुझे इस भाई दूज पर सोने का सबसे महँगा जड़ाऊ हार ही चाहिए।
हाँ हाँ मेरी प्यारी बहन, ले लेना। पूनम, तुम आज ही रजनी के साथ सुनार की दुकान पर चली जाओ।
रजनी बहुत खुश थी, वो अपने भैया भाभी के साथ बहुत घुल मिल कर रहती थी। पर अचानक एक दिन रजनी की ज़िंदगी में सतीश नाम का एक लड़का आता है। रजनी सतीश के बारे में कुछ नहीं जानती थी।
रजनी, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, पर मैं तुम्हारी तरह पैसे वाला नहीं हूँ।
सतीश, ऐसा मत बोलो, मैं भी तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ।
रजनी, इस प्यार का क्या फ़ायदा? तुम्हारे भैया तुम्हारी शादी मेरे साथ कभी नहीं होने देंगे।
तुम चिंता मत करो सतीश, सब हो जाएगा। मैं भैया से हमारी शादी के बारे में बात करूँगी। रजनी अमर से सतीश के बारे में बात करती है, पर अमर गुस्से में रजनी को डांट देता है।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया रजनी, तुम्हें पता भी है, उस लड़के का ना कोई काम, ना कोई धंधा, फिर भी तुम उससे शादी करने के लिए कह रही हो। मैं तुम्हारी शादी उससे कभी नहीं होने दूँगा।
मैं सतीश से प्यार करती हूँ और मैं उसी से शादी करूँगी।
ये कह के वो गुस्से में पैर पटकती वहां से चली।
अमर रजनी का रिश्ता एक ऊँचे घराने में तय कर देता है और शादी के दिन रजनी सतीश को फ़ोन करती है। सतीश, मैं ये शादी नहीं करूँगी। अगर तुम मुझे लेने नहीं आए तो मैं जहर खाकर अपनी जान दे दूँगी।
एक काम करो रजनी, हमें यहाँ से भागना होगा, जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो।
मैं सब संभाल लूंगा और तुम्हारा इंतजार करूंगा।
तुम तैयार रहना।
रजनी अपने बैग में शादी के सारे जेवर, कैश और कुछ कपड़े रखकर सतीश के साथ भाग जाती है। अमर, रजनी अपने कमरे में नहीं है। लगता है सतीश के साथ भाग गई है। उसकी सहेली रितु ने उसे बाइक पर बैठकर जाते हुए देख लिया था।
रजनी, तुमने ऐसा क्यों किया?
वो लड़का सही नहीं था, तुमने अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मार ली।
अमर रजनी को हर जगह ढूंढता है, पर वो उसे कहीं नहीं मिलती है, क्योंकि सतीश रजनी को लेकर कोलकाता आ जाता है। कोलकाता आकर रजनी को सतीश की सारी सच्चाई पता चलती है। शादी के बाद सतीश शराब के नशे में रजनी को खूब मारता था।
सतीश, तुमने आज फिर पी ली? तुम आज भी के आए हो?
और तुमने मेरे सारे जेवर बेच दिए।
मेरे आगे ज़ुबान लड़ाती है। हाँ मैं पीकर आया हूँ। मैंने बेच दिए तेरे जेवर। बोल क्या कर लेगी?
भैया सही कह रहे थे, तुम अच्छे इंसान नहीं हो। तुम
तुमसे शादी करना मेरी सबसे बड़ी भूल थी।
सतीश ऐसे ही गुस्से में रोज़ाना रजनी को मारता पीटता था। रजनी अब एक बच्चे की माँ बन चुकी थी। मुझे घर का राशन और मुन्ना के लिए दूध लाना है और तुम यहाँ बैठकर दोस्तों के साथ शराब पी रहे हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए।
मेरे दोस्तों के सामने मेरा अपमान करती है। तुझे आज मैं नहीं छोड़ूँगा।
सतीश गुस्से में रजनी को धक्का दे देता है
रजनी के सिर में गहरी चोट लग गई थी।
और वो लहूलुहान हो जाती है। सतीश उसे उसी हालत में छोड़कर वहाँ से भाग जाता है।
अरे भाई, बेचारी को बहुत चोट आई है, कोई उठाकर इसे अस्पताल ले चलो। लगता है ये इसी का बच्चा है, जो तेज तेज रो रहा है।
हाँ इसका नाम रजनी है, ये इसी का बच्चा है।
कुछ लोग रजनी को हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं।
है पर रजनी की आँखों की रोशनी चली जाती है। सतीश का कहीं कुछ भी पता नहीं था। सतीश ने मेरे सारे जेवर बेच दिए। मुझे धोखा देकर वो भाग गया। अमर भाई, आप सही कहते थे, सतीश अच्छा लड़का नहीं है। वो मुझे और मेरे बच्चे को इस साल में छोड़कर भाग गया।
अपनी ये कहानी सुनाते सुनाते रजनी की आंखें आंसुओं से भर गई।
और वो बहुत तेज फूट फूट कर रोने लगती है।
मेरी बहन, तूने इतने दुख झेले और मुझे एक बार भी खबर देने के बारे में नहीं सोचा तो अपने घर लौटकर क्यों नहीं आई?
भैया, मैं किस मुँह से आपके पास आती? मैंने आपका इतना अपमान करवाया। अपनी शादी तोड़कर मैं सतीश के साथ भागी थी। आपकी समाज में कितनी बदनामी हुई होगी।
नहीं रजनी, ऐसा मत सोच, तू मेरे लिए जान से भी प्यारी है, मेरी बहना। चल, अब अपने घर चल। ला, मुन्ना को मैं पकड़ता हूँ।
फिर अमर रजनी और मुन्ना को घर ले आया।
रजनी की भाभी पूनम को भी सारी बात का पता चलता है। वो भी रजनी की यह हालत देखकर बहुत दुखी होती है। अमर शहर के जाने माने आँखों के डॉक्टर से रजनी के इलाज के बारे में बात करता है
आप चिंता मत कीजिए, मिस्टर अमर, आपकी बहन की आँखों की रोशनी वापस लाना मेरी ज़िम्मेदारी है।
फिर डॉक्टर रजनी की आँखों का ऑपरेशन कर देते हैं और
और उसकी आँखों की रोशनी लौट आती है। कुछ दिन बाद दिवाली थी। रजनी अपने भैया भाभी के साथ मिलकर दिवाली का त्योहार मनाती है और दिवाली के एक दिन बाद भाई दूज का त्योहार था। भैया, मुझे माफ़ कर दो, मैंने आपका कहना ना मानकर बहुत बड़ी गलती की थी।
मैंने मुन्ना के साथ कैसे गरीबी के दिन देखे हैं।
मैं ही जानती हूँ, मुझे सतीश से बहुत नफरत हो रही है। अगर वो एक बार मेरे सामने आ जाए तो मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी।
रजनी, जो हुआ उसे भूल जाओ और मुन्ना के साथ अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करो।
आओ, बैठो भैया, मैं आपको भाई दूज का तिलक कर दूँ। कब से मैंने और आपने मिलकर भाई दूज का त्योहार नहीं मनाया। ये देखो रजनी, तुम्हारे और मुन्ना के लिए कितने सुंदर उपहार खरीदे हैं मैंने।
रजनी, तुम्हें सोने का जड़ाऊ हार पसंद है ना? ले
ये मैंने सुनार से कह के भैया दूज के लिए ही बनवाया था।
था, एक भाई का तोहफा, एक प्यारी सी बहन के लिए।
रजनी अपने भाई भाभी के साथ मिलकर भाई दूज का त्योहार मनाती है।
अब रजनी कैसी हो?
मयंक, तुम यहाँ?
अब हाँ मुझे पता चला। अमर भैया ने मुझे तुम्हारे बारे में सब बता दिया। अगर तुम चाहो तो मैं आज भी तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। मैं तो हमेशा से ही तुम्हें बहुत प्यार करता था, करता हूँ और करता रहूँगा।
मयंक,
मयंक, तुम बहुत ही अच्छे हो। मैं तो तुम्हें शादी के मंडप पर ही छोड़ के भाग गई
फिर भी आज तुमने मेरा हाथ थामा, मेरे मुन्ने को अपनाया। कहते कहते रजनी की आँखों में आँसू आ जाते हैं। अमर अपनी बहन की ज़िंदगी फिर से संवारना चाहता था, इसलिए वो कुछ समय बाद रजनी की शादी मयंक के साथ धूमधाम से करता है। रजनी अपने पति मयंक और मुन्ना के साथ खुशी खुशी जीवन बिताने लगती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानियाँ पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.